Hello guys, welcome back to the channel. तो आज के वीडियो में हम लोग बेस्ट गेमिंग स्मार्टफोन देखने वाले हैं जो कि अंडर 25,000 होने वाला है। क्यों मैं ये वीडियो बना रहा हूँ? क्योंकि जैसे कि आपको पता ही है कि बीजीएमआई जो है वो वापस आ गया है और आप में से बहुत सारे लोग अभी सर्च कर रहे होंगे कि बीजीएमआई खेलने के लिए बेस्ट स्मार्टफोन कौन सा होगा, और आपका बजट अगर लिमिटेड है, मतलब 25,000 के आसपास है, तो डेफिनेटली आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल होने वाला है। मैंने 25,000 बजट ही क्यों लिया हुआ है? क्योंकि मेरा ऐसे मानना है कि 25,000 एक स्वीट स्पॉट है कोई भी गेमिंग स्मार्टफोन लेने के लिए। अगर आप इससे नीचे जाते हो तो मेरे हिसाब से आपको इतना अच्छा Gaming Performance जो है वो स्मार्टफोन में, एंड्रॉयड में स्पेशली नहीं मिलने वाला है। हालांकि अगर आईफोन्स की बात करें तो वो तो काफ़ी महंगे आते हैं, और अगर आप मेरे को पूछोगे भी कि गेमिंग स्मार्टफोन आज के टाइम में कौन सा बेस्ट या आपके लिए बेटर रहने वाला है, तो मैं आईफोन से बता दूंगा। पर आईफोन्स का बजट जो है वो सबके पास नहीं होता है, तो इसकी वजह से अंडर 25,000 ये लिस्ट आपको मैं बताने वाला हूँ। तो देखो गाइस, इस वीडियो में जो भी मैं फ़ोन्स लिस्ट करूँगा उनके लिंक्स तो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, पर इनको मैंने फिज़िकली टेस्ट नहीं किया हुआ है, तो फिज़िकली ये कितना हीट होता है या इतना अच्छा हार्डवेयर होने के बाद भी कैसे परफॉर्मेंस देता है उसके बारे में मेरे को कुछ भी आइडिया नहीं है, क्योंकि इतने सारे फ़ोन्स खुद बाय करके यूज़ करके आपको रिव्यू नहीं दे सकता, या फिर मेरे पास इतने सारे ब्रांड्स नहीं है जो मेरे को ये फ़ोन्स टेस्ट करने के लिए दे। पर कोई बात नहीं, धीरे धीरे हम वो लेवल पे भी पहुंच सकते हैं अगर आपका सपोर्ट रहेगा तो। पर मैं आपको एक अश्योरिटी देता हूँ कि हार्डवेयर वाइज ये जो लिस्ट मैंने बनाई है 5 स्मार्टफोन की अंडर 25,000 की, इनमें से अगर आप कोई भी स्मार्टफोन लोगे तो आपका गेमिंग जो है वो नेक्स्ट लेवल होने वाला है। अच्छा, ये जो स्मार्टफोन्स मैंने शॉर्टलिस्ट की है इसमें आपको Gaming Performance तो अच्छा मिलेगा ही, पर किसी किसी स्मार्टफोन्स में आपको camera, display, battery and overall as a package जो है वो अच्छा परफॉर्मेंस स्मार्टफोन्स में मिलने वाला है, तो वो भी आप डेफिनेटली कंसिडर करना जब भी आप ये वीडियो देख रहे हो। तो, तो चलिए ज़्यादा समय नहीं गंवाते और फटाफट से फर्स्ट स्मार्टफोन की तरफ बढ़ते हैं। ये लिस्ट में सबसे पहला मैंने रेडमी का स्मार्टफोन शॉर्टलिस्ट किया हुआ है। हालांकि फर्स्ट जो स्मार्टफोन बोलूँगा वो बेकार रहेगा और लास्ट वाला अच्छा रहेगा, ऐसे मैंने रैंकिंग कुछ नहीं किया हुआ है, मैंने रैंडमली यहाँ पे स्मार्टफोन्स को सिलेक्ट किया है। तो फर्स्ट वाला रेडमी का के फिफ्टी आई मैंने शॉर्टलिस्ट किया हुआ है, और ये मैंने फर्स्ट इसलिए रखा हुआ है क्योंकि ये सारे लिस्ट में से सबसे सस्ते प्राइस में मिल रहा है। मतलब अगर आपका 25,000 का भी बजट नहीं बन पा रहा है तो आपको 20,000 तक, मतलब ट्वेंटी ट्रिपल नाइन का कुछ प्राइस अभी दिख रहा है, पर offer days, sale days, bank offers या कार्ड ऑफर्स लगाते हो तो आपको अंडर 20,000 ये स्मार्टफोन मिल जाएगा। और ये प्राइस के हिसाब से इसका हार्डवेयर जो है काफ़ी तगड़ा है। जैसे कि यहाँ पे आपको प्रोसेसर के नाम पे मीडियाटेक का 8100 प्रोसेसर मिल जाता है, जो कि एक 5 एन एम प्रोसेस नोड पे बेस्ड है and 4 core फोर थ्रेड इसके अंदर मिलते हैं, जो कि आप कंसिडर कर सकते हो। स्नैपड्रैगन का ट्रिपल एट वाला प्रोसेसर है, उसी तरह इसका परफॉर्मेंस रहने वाला है। हालांकि जो ट्रिपल एट वाला प्रोसेसर है स्नैपड्रैगन का, वो थोड़ा सा हीटिंग इश्यूज जो है वो काफ़ी सारे स्मार्टफोन्स में दिखाई दिया है, पर इन this case आपको मीडियाटेक का प्रोसेसर मिल रहा है, तो अगर आपको ट्रिपल एट स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर है उसके जैसे इसमें परफॉर्मेंस मिल रहा है तो काफ़ी अच्छा ये स्मार्टफोन कंसीडर कर सकते हैं आप। एंड अदर फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको 6.6 इंच का फुल एच डी 144 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट के साथ में नॉट एमोलेड डिस्प्ले मिल रहा है। एमोलेड नहीं है इसके अंदर। अगर आपको एमोलेड चाहिए तो दूसरे फ़ोन्स में अभी बताऊंगा, उसको आपको कंसिडर करना चाहिए। पर बीस हज़ार के आसपास आपको ये स्मार्टफोन मिल रहा है तो definitely one forty four hertz refresh rate के साथ में काफ़ी अच्छा डील होने वाला है। बाकी बैटरी लाइफ की बात करें तो five thousand eighty M H की बैटरी विथ 67 वॉट्स का फास्ट चार्जर भी यहाँ पे आपको मिलने वाला है। एंड कैमरा में ट्रिपल कैमरा सेटअप है, 64, 8 एंड 2 मेगापिक्सल का सेटअप रहेगा और फ्रंट फेसिंग कैमरा 16 मेगापिक्सल का होने वाला है। Also please keep in mind यहाँ पे आपको हेडफोन जैक भी मिलने वाला है, तो अगर आप कंटेंट क्रिएशन या स्ट्रीमिंग करने वाले हो तो मोबाइल पे जब आप गेम खेलोगे तो हेडफोन जैक काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप गेमर हो एंड स्ट्रीमर हो तो आपको पता होगा, मैं उसके बारे में डिटेल में यहाँ पे नहीं बात करूँगा क्योंकि ये वीडियो में हम लोग सिर्फ पाँच स्मार्टफोन्स के बारे में बात करेंगे जो कि 25,000 के अंदर बेस्ट होने वाले हैं। तो ये तो था हमारा फर्स्ट स्मार्टफोन। अभी बढ़ते हैं सेकंड स्मार्टफोन के ऊपर। सेकंड स्मार्टफोन जो है उसमें मैंने दो स्मार्टफोन शॉर्टलिस्ट किए हुए हैं, हालांकि इनमें से आप एक ही कंसिडर करना, आईकू का Z6 Pro and दूसरा है आईकू का Neo 6 5G। अभी दोनों स्मार्टफोन आपको अराउंड 25,000 के आसपास मिलेंगे, मतलब दोनों के प्राइस में आपको 1000 या 2000 रुपीज़ का डिफरेंस जो है वो दिख जाएगा। पर अगर offer days and sale days की बात करोगे तो आपको और भी अच्छे प्राइस में मिल जाएगा। मतलब बैंक ऑफर्स, कार्ड ऑफर्स लगाते हो तो उसमें आपको ऑलमोस्ट टू टू थ्री थाउजेंड का डिफरेंस जो है वो मिल जाता है, मतलब डिस्काउंट हो जाता है। और अगर एक्सचेंज लगाते हो तो और भी सस्ते में आपको ये स्मार्टफोन मिल जाते हैं। पर दोनों में से आपको कौन सा लेना चाहिए, ये दोनों स्मार्टफोन है, इसके अंदर जो स्पेक्स है उसमें एकदम स्लाइटली डिफरेंस है। हालांकि प्रोसेसर में बहुत बड़ा डिफरेंस है, एक में एकदम high level flagship processor use किया हुआ है एंड एक, एक लेवल नीचे वाला प्रोसेसर यूज़ किया है। और दूसरा जो प्रोसेसर यूज़ किया है वो भी गेमिंग प्रोसेसर है और स्नैपड्रैगन की तरफ से काफ़ी तगड़ा प्रोसेसर है। जो आईकू Z6 Pro है उसके अंदर आपको seven seventy eight G processor दिख जाएगा स्नैपड्रैगन की तरफ से, और ये भी प्रोसेसर काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, स्पेशली अगर आप गेमिंग करना चाहते हो। ऑल्सो ओवरऑल भी परफॉर्मेंस आपको ये प्रोसेसर के साथ में ये स्मार्टफोन का अच्छा दिखेगा। पर सेम प्राइस में अगर आपको एक फ्लैगशिप लेवल का प्रोसेसर मिल रहा है जो कि है स्नैपड्रैगन का 870, जो कि आईकू नियो 6 में मिलेगा, तो आपको क्यों Z6 Pro लेने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर आपको फ्लैगशिप लेवल का प्रोसेसर सेम प्राइस पे मिल रहा है तो आप अपने आप को डिग्रेड कर रहे हो। सेम कंपनी का स्मार्टफोन सेम प्राइस होने के बावजूद आप एक लोअर ग्रेड का स्मार्टफोन क्यों लोगे, ऐसा क्वेश्चन मैं आपको पूछूंगा। नियो 6 जो है यहाँ पे आपके लिए बेटर चॉइस होना चाहिए, पर फिर भी आपको मैं दोनों के एक स्पेसिफिकेशन का कंपैरिजन दे देता हूँ। जैसे कि प्रोसेसर का कंपैरिजन मैंने आपको बता दिया, 870 फ्लैगशिप प्रोसेसर है और एक लेवल नीचे 778G है, तो दोनों का परफॉर्मेंस में आपको कुछ भी इशू नहीं आएगा, गेमिंग हो या डे टू डे लाइफ में आप यूज़ कर रहे हो। और दूसरे फीचर्स की बात करें तो दोनों में आपको एमोलेड डिस्प्ले तो मिलता है, पर नियो 6 में आपको कर्व डिस्प्ले भी मिल जाता है। ऑल्सो Z6 में सिर्फ आपको 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलने वाला है, बट नियो 6 में आपको 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलेगा। इसकी वजह से क्या होगा, ज़्यादा स्मूथली आपका गेम नियो 6 में चलेगा as compare to Z6 Pro। बाकी दोनों में बैटरी तो सिमिलर यूज़ की गई है, मतलब 4700 mAh की, पर दोनों में फास्ट चार्जिंग सपोर्ट जो है वो अलग-अलग दिया हुआ है। Z6 Pro में आपको 66 वॉट्स का फास्ट चार्जिंग है एंड नियो 6 में आपको 80 वॉट्स का फास्ट चार्जिंग मिलने वाला है। बाकी कैमरास की बात करें तो दोनों में आपको सिमिलर ट्रिपल कैमरा सेटअप मिलेगा, 64, 8 एंड 2 मेगापिक्सल का, एंड सेल्फी कैमरा में 16 मेगापिक्सल का सेटअप मिलने वाला है। बाकी इंपॉर्टेंट चीज़ नोट करने की यहाँ पे ये है कि आपको दोनों में भी हेडफोन जैक नहीं मिलेंगे, तो अगर आप इससे कंटेंट क्रिएशन या स्ट्रीमिंग करना चाहते हो तो वो डेफिनेटली कंसिडर करना, आपको एडिशनली वो अडेप्टर लेना पड़ेगा जिससे आप फ़ोन को चार्ज करते करते ही ऑडियो जो है वो यूज़ कर पाओगे। तो ये तो था हमारा सेकंड स्मार्टफोन। दोनों में से कौन सा लेना चाहिए मैंने आपको बता दिया, पर फिर भी अगर आपको Z6 Pro ज़्यादा पसंद है तो डेफिनेटली आप उसको बाय कर सकते हो, उससे भी आपको कुछ भी प्रॉब्लम नहीं होगा, अच्छा खासा Gaming Performance आपको मिल जाएगा। बढ़ते हैं थर्ड स्मार्टफोन की तरफ जो कि है पोको की तरफ से, पोको का X5 Pro 5G। और इसके स्पेक्स की बात करें तो six one twenty eight G B के साथ में ये स्नैपड्रैगन 778G processor के साथ में आता है और 21999 का आ रहा है, मतलब ये 25,000 पे भी नहीं जा रहा है, 21999 का प्राइस दे रहा है, मतलब काफ़ी अच्छा प्राइस टू परफॉर्मेंस इसको मैं बोलूँगा, क्योंकि अगर offer days and sale days में जाओगे तो और भी सस्ते प्राइस में आपको ये स्मार्टफोन मिल जाएगा। डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पे एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में। बैटरी की बात करें तो 5000 mAh के साथ में 67 वॉट्स का फास्ट चार्जिंग भी मिलेगा, जो कि आपको one to one and half hour में 10% या 20% से 100% चार्ज कर देगा। बाकी कैमरास की बात करें तो यहाँ पे भी ट्रिपल कैमरा सेटअप है, 108 मेगापिक्सल का प्राइमरी, 8 एंड 2 मेगापिक्सल का सेकेंडरी कैमरा होने वाला है और सेल्फी 16 मेगापिक्सल का कैमरा होने वाला है। बाकी पोको के एंड Xiaomi के फ़ोन्स में आपको IR blaster जो है वो मिलता है, तो यहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। एंड यहाँ पे भी आपको 3.5 mm का ऑडियो जैक मिलेगा, तो आपको गेमिंग के टाइम कंटेंट क्रिएशन कर रहे हैं तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, ऑडियो एंड चार्जिंग जो है वो आप साथ साथ में कर सकते हो। बाकी पोको के बारे में एक डिस्क्लेमर आपको देना चाहूँगा कि बहुत सारे मैंने केसेस ऑनलाइन पढ़े भी है और वीडियोस भी देखे जिसके अंदर उनके सॉफ्टवेयर एंड मदरबोर्ड में बहुत सारा इशू आता है, तो वो भी कंसिडर करना इसको बाय करने से पहले। और मेरे हिसाब से मेरा एक सजेशन रहेगा, आप ये Xiaomi या फिर पोको के स्मार्टफोन को अवॉइड ही करोगे तो अच्छा रहेगा, अनलेस आप एक हार्डकोर फैन हो पोको के या फिर आपको उसका यूज़र इंटरफेस काफ़ी ज़्यादा पसंद है। चलिए ये तो हो गया थर्ड फ़ोन के बारे में। अभी बढ़ते हैं सीधा फोर्थ फ़ोन के ऊपर। तो फोर्थ फ़ोन में भी मैंने दो स्मार्टफोन शॉर्टलिस्ट किए हुए, वो है रियलमी की तरफ से रियलमी का जी टी टू एंड दूसरा है Realme G T Neo three T. और रिसेंटली सेल डेज हुआ था तो G T Neo three T जो है वो ऑलमोस्ट किसी किसी ने अंडर ट्वेंटी थाउजेंड या ट्वेंटी थाउजेंड का भी बाय किया हुआ है। तो ये काफ़ी अच्छा स्मार्टफोन है, अगर स्टॉक में होगा तो डेफिनेटली आपको इसको ग्रैब करना चाहिए। चलिए फटाफट से दोनों के स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। तो रियलमी जी टी टू जो है वो eight one twenty eight G B के साथ में आता है एंड क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्रोसेसर है। थोड़ा सा हीट करेगा क्योंकि जो भी ट्रिपल एट प्रोसेसर्स के स्मार्टफोन है उसमें हीटिंग इशू आएगा, पर फिर भी आपको तगड़ा परफॉर्मेंस मिलने वाला है क्योंकि फ्लैगशिप प्रोसेसर इसके अंदर यूज़ किया हुआ है और फ्लैगशिप प्रोसेसर भी आपको अंडर ट्वेंटी फाइव थाउजेंड मिल रहा है। बाकी डिस्प्ले की बात करें तो वन ट्वेंटी हर्ट्ज का refresh rate, AMOLED display, five thousand M H की बैटरी विथ 65 वॉट्स का फास्ट चार्जिंग। एंड कैमरा की बात करें तो यहाँ पे भी आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप है, 58 एंड 2 मेगापिक्सल का एंड सेल्फी कैमरा 16 मेगापिक्सल का होने वाला है। बट यहाँ पे भी आपको हेडफोन जैक नहीं मिलेगा। ऑल्सो G T Neo three T में भी आपको हेडफोन जैक नहीं मिलने वाला है। और जी टी नियो थ्री की बात करें तो यहाँ पे आपको six one twenty eight G B का स्टोरेज मिलेगा, बट यहाँ पे आपको स्नैपड्रैगन का एट सेवेंटी प्रोसेसर मिलने वाला है। तो ये आप बोल सकते हो एक साल या दो साल पुराना प्रोसेसर दिया हुआ है, पर अगर मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से बात करूँ तो एट सेवेंटी प्रोसेसर जो है वो हीटिंग के मामले में काफ़ी अच्छा है compare to triple eight processor. और ये भी एक टाइम का फ्लैगशिप प्रोसेसर था। तो अगर आपको ये स्मार्टफोन मिलता है तो डेफिनेटली आपको ये ग्रैब करना चाहिए। आज के टाइम में भी आपको तगड़ा परफॉर्मेंस गेमिंग में एंड ओवरऑल परफॉर्मेंस देने वाला है। बाकी इसमें भी आपको एमोलेड डिस्प्ले 120 हर्ट्ज के साथ में मिलेगा, 5000 एम एच की बैटरी, 80 वॉट्स की फास्ट चार्जिंग के साथ में, triple camera setup 64 8 and 2 and 16 megapixel का सेल्फी कैमरा होने वाला है। बाकी दोनों के प्राइस में आपको ज़्यादा कुछ डिफरेंस नहीं मिलेगा। हालांकि सेल डेज वगैरह होती है तो और भी प्राइस जो है वो कटती है, मतलब दो तीन हज़ार का डिफरेंस आप पकड़ सकते हो और दोनों में एक दो हज़ार का डिफरेंस रहेगा। तो मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा अगर आपको G T Neo three T मिल जाता है तो फटाफट से ग्रैब कर लेना, क्योंकि ये प्राइस सेगमेंट में ये काफ़ी तगड़ा स्मार्टफोन है, ओवरऑल काफ़ी तगड़ा स्मार्टफोन है और गेमिंग भी काफ़ी मस्ती की तरह ये कर देगा। तो चलिए इसी के साथ साथ हम लोग लास्ट फ़ोन की तरफ बढ़ते हैं जो कि है हमारा फिफ्थ रिकमेंडेशन। तो फिफ्थ स्मार्टफोन जो मैंने आपके लिए शॉर्टलिस्ट किया हुआ है गेमिंग के लिए वो है मोटोरोला की तरफ से मोटोरोला एज थर्टी। तो आप बोलोगे अभी तो जस्ट एज फोर्टी लॉन्च हुआ है, तो फोर्टी के बारे में भी बात करेंगे हमारे बोनस फ़ोन में। तो ये स्मार्टफोन आपको ट्वेंटी फोर ट्रिपल नाइन का मिलेगा, जो कि आपको six point twenty eight G B का स्टोरेज देगा एंड क्वालकॉम का Snapdragon seven seventy eight G processor के साथ में आएगा। जैसे मैंने आपको बताया कि ये प्रोसेसर भी काफ़ी तगड़ा प्रोसेसर है, तो गेमिंग एंड ओवरऑल परफॉर्मेंस भी आपको अच्छा मिलेगा, तो इसमें भी वही चीज़ यूज़ किया गया है। प्लस इसके अंदर आपको वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का, वन ट्वेंटी भी नहीं, सबसे ज़्यादा रिफ्रेश रेट आपको ये स्मार्टफोन में मिल रहा है। वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलेगा with P O L E D display and four zero two zero M H की battery with thirty three watts of fast charging. And camera की बात करें तो यहाँ पे भी ट्रिपल कैमरा सेटअप है, फिफ्टी फिफ्टी एंड टू मेगापिक्सल का रहने वाला है। एंड सेल्फी कैमरा यहाँ पे बड़ा मेगापिक्सल दिया हुआ है, मतलब थर्टी टू मेगापिक्सल का दिया हुआ है। हालांकि मेगापिक्सल पे इतना जाना नहीं क्योंकि पिक्सल बिनिंग टेक्नोलॉजी से वो बारह मेगापिक्सल पे लेके आते हैं सारे स्मार्टफोन, पर फिर भी यहाँ पे आपको ज़्यादा मेगापिक्सल मिल रहा है, मतलब thirty two megapixel selfie camera मिलने वाला है। तो अगर आप फ्रंट फेसिंग कैमरा से कंटेंट क्रिएशन करना चाहते हो, वेबकैम की तरह इसको यूज़ करना चाहते हो, तो उसके लिए भी काफ़ी यूज़फुल ये स्मार्टफोन आपके लिए होने वाला है। बाकी मोटोरोला की ये यूनिक फीचर्स के बारे में बात करें तो सबसे पहले तो आपको ये स्टॉक एंड्रॉयड के साथ में आएगा, इसकी वजह से आपको कोई भी ब्लोटवेयर्स नहीं मिलेंगे स्मार्टफोन के अंदर, और इसकी वजह से इसका यूआई जो है काफ़ी स्मूथ एंड फास्ट आपको लगने वाला है। प्लस मोटोरोला का ready for and ThinkShield technology जो है वो भी आपको इसके अंदर मिलने वाला है। अगर आपको लग रहा है कि मोटोरोला का थिंक शील्ड टेक्नोलॉजी जो है वो गिमिक है, तो ये बिल्कुल भी गिमिक नहीं है। ये प्रोसेसर के अंदर सिक्योरिटी सिस्टम एम्बेडेड रहता है। इसके बारे में अगर डिटेल में जानना है तो गूगल में आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन मिल जाएगा या वीडियोज़ भी मिल जाएंगे, आप डेफिनेटली यूट्यूब पे जाके चेकआउट कर सकते हो। और Motorola Ready For के बारे में अगर आपको जानना है तो उसके बारे में मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है, तो ज़रूर आप उसको जाके चेकआउट कर सकते हो। आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा। बाकी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये दिखाई दे रही है कि एंड्रॉयड ट्वेल्व ओ एस के साथ में ये आउट ऑफ द बॉक्स मिलेगा। प्लस यहाँ पे आपको थर्टीन एंड फोर्टीन का भी अश्योर्ड अपडेट जो है मोटोरोला की तरफ से बताया हुआ है। मतलब दो साल में आपका फ़ोन बिल्कुल भी पुराना नहीं होगा, दो साल तक आप आराम से यूज़ कर सकते हो। मतलब अगर आप फर्स्ट ईयर ही इसको बाय करते हो तो तीन साल तक आपको कोई भी स्मार्टफोन चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, आपका स्मार्टफोन अपडेटेड रहेगा and gaming and overall day to day performance में काफ़ी अच्छा आपको लगने वाला है। बट एक कॉन यहाँ पे ये है कि यहाँ पे भी आपको थ्री पॉइंट फाइव एम एम का हेडफोन जैक नहीं मिलने वाला है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि मैंने सारे स्मार्टफोन तो आपके साथ डिस्कस कर लिया और ये फिफ्थ वाला स्मार्टफोन भी डिस्कस कर लिया, पर मैंने आपको एक बोनस स्मार्टफोन के बारे में बताया हुआ है जो कि था मोटोरोला एज फोर्टी। तो उसके बारे में बात करते हैं। ये स्मार्टफोन मेरे हिसाब से लग रहा है कि अभी के टाइम में ये प्राइस सेगमेंट में काफ़ी तगड़ा गेमिंग के साथ में ओवरऑल परफॉर्मेंस देने वाला है। हालांकि सेल डेज़ का थोड़ा सा वेट करो, अगर ये सेल डेज़ में ट्वेंटी एट थाउजेंड का आ जाता है ना, या फिर आप एक्सचेंज वगैरह लगाते हो और twenty five to twenty eight thousand में अगर इसको बाय कर लेते हो ना, तो ये काफ़ी अच्छा डील होगा, क्यों मैं बताता हूँ, इसके स्पेक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आपको एक ही वेरिएंट मिलता है eight G B two fifty six G B storage के साथ में, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा है। एट जी बी रैम होने की वजह से आपको स्मूथ परफॉर्मेंस मिलेगा and two fifty six storage होने की वजह से आप मल्टीमीडिया फाइल्स बहुत सारा इसके अंदर स्टोर करके रख सकते हो। ऑल्सो प्रोसेसर की बात करें तो मीडियाटेक का डायमेंसिटी एट ज़ीरो टू ज़ीरो के साथ में यह आता है, जो कि इक्विवेलेंट है क्वालकॉम का स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के साथ में। पर ट्रिपल एट प्रोसेसर जो है उसमें थोड़ा सा हीटिंग आपको देखने को मिलता है, पर यहाँ पे आपको वो चीज़ नहीं देखने को मिलने वाला है, जो कि मेरे हिसाब से काफ़ी तगड़ा एंड अच्छा चीज़ है। बाकी डिस्प्ले की बात करें तो यहाँ पे भी आपको कर्व डिस्प्ले मिलेगा पर 144 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ में। कर्व डिस्प्ले एच थर्टी में भी नहीं है पर एच फोर्टी में मिल रहा है, तो ये एक एडेड एडवांटेज आपको मिल रहा है। मतलब गेमिंग के लिए 144 hertz refresh rate and day to day uses के लिए कर्व डिस्प्ले भी आपको काफ़ी मज़ा आएगा यूज़ करने के लिए। बाकी बैटरी की बात करें तो 4400 एम एच की बैटरी है विथ 68 वॉट्स का फास्ट चार्जिंग। बट ये जो चार्जिंग है ये वायर्ड चार्जिंग है, और ये मैं क्यों आपको बता रहा हूँ क्योंकि इसके अंदर आपको वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट है, जो कि अप टू 15 वॉट्स तक आपके स्मार्टफोन को वायरलेसली चार्ज कर सकता है। बाकी कैमरा की बात करें तो यहाँ पे डुअल कैमरा सेटअप यूज़ किया गया है 15 एंड 30 मेगापिक्सल का, एंड सेल्फी कैमरा जो है वो पिछले एच थर्टी की तरह 32 मेगापिक्सल का दिया हुआ है, जिसके हेल्प से आप काफ़ी अच्छा फ्रंट फेसिंग कैमरा से शूट कर सकते हो। मतलब अगर आप स्पेशली कंटेंट क्रिएटर वगैरह हो तो आपके लिए काफ़ी बेनिफिशियल होने वाला है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ मोटोरोला की patent technology ThinkShield and Motorola का Ready For इसमें भी आपको मिलेगा। उसके साथ साथ ये स्टॉक एंड्रॉयड है तो आपको ब्लोटवेयर भी इसके अंदर नहीं देखने को मिलने वाले हैं। तो यही थे पांच गेमिंग स्मार्टफोन जो कि इस टाइम पे मैं जून में इसको शूट कर रहा हूँ, June 2023 को, और डेट मैं यहाँ पे स्क्रीन पे डाल दूंगा। आज के टाइम में ये पांच फ़ोन आप डेफिनेटली आंख बंद करके गेमिंग के लिए कंसिडर कर सकते हो Under 25000। पर अभी मैं आपको मेरा पर्सनल ओपिनियन दूंगा, अगर मेरे को 25,000 के अंदर कोई भी गेमिंग स्मार्टफोन बाय करना है तो मैं मेरे लिए अगर स्टॉक एंड्रॉयड कंसिडर करता हूँ तो मैं डेफिनेटली मोटोरोला का एज थर्टी जो है वो ले लूँगा। पर अगर मेरे को लेटेस्ट चिप चाहिए तो मैं रियलमी जी टी टू को कंसिडर करूँगा या फिर रियलमी का नियो थ्री टी कंसिडर करूँगा अगर वो मेरे को स्टॉक में मिल जाता है, क्योंकि मुझे पता है कि रियलमी जी टी टू में थोड़ा सा हीटिंग इशू आ सकता है। इसकी वजह से अगर स्टॉक में मेरे को रियलमी का नियो थ्री टी मिल जाता है तो मैं डेफिनेटली उसको कंसिडर करूँगा। बाकी जैसे मैंने पोको फ़ोन का डिटेल्स बताते वक्त बताया कि पोको एंड या फिर शॉमी के कोई भी स्मार्टफोन को मैं अवॉइड करना चाहूँगा और आपको भी सजेस्ट करूँगा अवॉइड करना, क्योंकि प्रीवियसली भी मेरा शॉमी का कुछ नोट सीरीज़ के साथ में काफ़ी इशू आया था सॉफ्टवेयर में, मतलब ऑलमोस्ट सिक्स टू सेवन मंथ्स में ही उसका सॉफ्टवेयर जो है वो काफ़ी लैग करने लग गया था एंड बहुत सारा प्रॉब्लम्स दे रहा था। तो मैं आपको भी सजेस्ट करूँगा कि अगर आप ट्वेंटी फाइव थाउजेंड जैसे पैसे खर्चा करना चाह रहे हो तो आप पोको या शॉमी के कोई भी स्मार्टफोन को बाय मत करना, क्योंकि आपका एक हार्ड एंड मनी है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का और gaming and day to day performance जो है वो अच्छा होना चाहिए।
आपको बार बार सर्विस सेंटर विजिट करके कुछ मतलब नहीं होने वाला है। बाकी आईकू मैं प्रीफर नहीं करूँगा क्योंकि आईकू का यूज़र इंटरफेस मेरे को पर्सनली पसंद नहीं है, पर अगर आपको पसंद आता है तो आईकू का आप नियो सिक्स जो है कंसिडर कर सकते हैं। अच्छा, ये स्मार्टफोन अभी के लिए बेस्ट है, मैंने डेट डाल दिया कब मैं ये रिकॉर्ड कर रहा हूँ, पर आगे जाके इसमें अगर कुछ चेंजेस होते हैं तो उसके बारे में अपडेट मैं ये चैनल पे डेफिनेटली आपको देता रहूँगा। तो do consider subscribing me and मेरे जो भी सोशल्स है वहाँ पे भी मेरे को फॉलो करके रख देना, क्योंकि अगर कुछ अपडेट आता है Under 25000 में कोई बेस्ट फ़ोन आता है तो के लिंक्स भी आपके साथ में शेयर करूँगा। ऑल्सो लास्ट में यही कहूँगा, अगर आप कोई पर्टिकुलर दो फ़ोन्स में कंफ्यूज हो तो कमेंट सेक्शन में पूछना। हालांकि सारे स्मार्टफोन्स मैंने टेस्ट नहीं किए हुए हैं, वापस डिस्क्लेमर दे रहा हूँ, तो आपको जो भी फ़ोन में कंफ्यूज्ड है वो फ़ोन का वीडियो आप यूट्यूब पे सर्च कर लेना और जिसने खुद परचेस करके रिव्यू डाला है यूट्यूब के ऊपर उसका वीडियो देखना, ताकि आपको डिटेल में एंड अच्छी तरह से स्मार्टफोन के बारे में आइडिया आ जाएगा और फिर आप उसको बाय कर लेना। बाकी अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कर देना, अपने बीजीएमआई दोस्तों के साथ में ये वीडियो को शेयर कर देना जो भी अभी 25,000 के अंदर एक बेस्ट गेमिंग स्मार्टफोन लेने की सोच रहे हैं। And for more such awesome videos do follow and subscribe to inspiring Prashant. तो आज के वीडियो में इतना ही एंड मैं मिलूंगा आपको अगले और एक्साइटिंग वीडियोस में। तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।